नमस्कार, मैं Muskan Chaurasia, India insight channel में आपका स्वागत है। बढ़ते कुछ खास खबरों की ओर। covid-19 महामारी के कारण सस्पेंड की गई मेट्रो रेल सेवा पाँच महीने से अधिक समय बाद सोमवार से देश भर में फिर शुरू कर दी गई। दिल्ली, लखनऊ, नोएडा, गुरुग्राम और बेंगलोर में मेट्रो स्टेशनों पर लोगों की तस्वीरें सामने आई हैं। Delhi Metro शुरुआत में येलो लाइन व रैपिड मेट्रो चलाएगी और परिचालन सुबह सात से ग्यारह और शाम चार से आठ बजे होगा। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा है कि चंद्रमा के लिए भारत के मिशन Chandrayan-3 के 2021 की शुरुआत में लॉन्च होने की संभावना है। उन्होंने कहा, हालाँकि चंद्रयान 2 के विपरीत इसमें ऑर्बिटर नहीं होगा, लेकिन इसमें एक लैंडर और एक रोवर शामिल होगा। गौरतलब है, पिछले साल लॉन्च हुए चंद्रमा 2 के विक्रम लैंडर की हार्ड लैंडिंग हुई थी। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने चीनी सेना द्वारा अरुणाचल प्रदेश में पाँच लोगों की कथित अपहरण पर कहा है, भारतीय सेना ने अरुणाचल प्रदेश में सीमा बिंदु पर तैनात चीनी सेना को हॉटलाइन संदेश भेज दिया है, जवाब का इंतजार है। कांग्रेस विधायक निनोंग एरिंग ने दावा किया था कि शिकार पर गए पाँच लोगों का चीन ने अपहरण कर लिया था। DGCA ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि लॉकडाउन के पहले दो चरण 25 मार्च से 3 मई के दौरान हवाई यात्रा के बुक कराए गए टिकटों पर यात्रियों को पूरा भुगतान वापस किया जाएगा। बतौर DGCA यह घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों टिकटों पर लागू होगा। 25 मई से घरेलू उड़ानें दोबारा शुरू हो गई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है, GDP दर में ऐतिहासिक गिरावट का एक बड़ा कारण मोदी सरकार का गब्बर सिंह टैक्स जीएसटी है। उन्होंने आगे कहा, जीएसटी मतलब आर्थिक सर्वनाश, इससे लाखों छोटे परिवार बुरी तरह प्रभावित हुए, करोड़ों लोगों की नौकरियाँ गई और राज्य की आर्थिक स्थिति खराब हुई। राहुल के मुताबिक केंद्र राज्यों को जीएसटी मुआवजा देने में असमर्थ है। मौलिक अधिकार संबंधी ऐतिहासिक फैसले वाले केस के मुख्य याचिकाकर्ता केशवानंद भारती के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शोक व्यक्त किया है। प्रधानमंत्री ने कहा, पूज्य केशवानंद भारती जी को हम सामुदायिक सेवा और शोषितों को सशक्त बनाने के लिए हमेशा याद रखेंगे। उन्हें भारत की समृद्ध संस्कृति और हमारे महान संविधान से गहरा लगाव था। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को निश्चय संवाद को संबोधित करते हुए राज्य में covid-19 से बचाव के इंतजामों को लेकर कहा कि ज्यादातर लोग बिना किसी जानकारी के आलोचना करते हैं। उन्होंने कहा कि मार्च में कोरोना संक्रमण की जांच बढ़ने का निर्णय लिया गया था और आज रोजाना 1.5 लाख सैंपलों की जांच हो रही है।
बेंगलुरु के फोर्टिस अस्पताल में कंसल्टेंट प्रतीक पाटिल ने बताया कि 24 जुलाई को कोरोना से ठीक होकर डिस्चार्ज हुई 27 वर्षीय महिला अगस्त के आखिरी हफ्ते में दोबारा संक्रमित हो गई। उन्होंने कहा, संभवतः यह बेंगलोर में दर्ज री इन्फेक्शन का पहला मामला है। पाटिल के मुताबिक महिला में इम्यूनिटी विकसित नहीं हुई थी या एंटीबॉडीज एक महीने में गायब हो गई। ब्राजील को पछाड़कर भारत covid-19 से दूसरा सर्वाधिक प्रभावित देश बन गया है। दैनिक मामले में इक्यानवे हजार सात सौ तेईस की रिकॉर्ड बढ़ोतरी के साथ कुल केस बयालीस लाख दो हजार पाँच सौ बासठ हो गए। ब्राजील में अब तक इकतालीस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ इक्कीस मामले सामने आए हैं। भारत में covid-19 से मरने वालों की संख्या इकहत्तर हजार छह सौ सतासी हो गई है, जबकि आठ लाख बिरासी हजार नौ सौ पचपन केस एक्टिव है और बत्तीस लाख सैतालीस हजार दो सौ संतानवे लोग ठीक हो चुके हैं। पूर्व केंद्रीय वित्त सचिव सुभाष चंद्र गर्ग ने वित्त वर्ष 2020-21 में GDP में तकरीबन 10% की गिरावट का अनुमान लगाते हुए कहा है कि इस कमी से अर्थव्यवस्था को 20 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो सकता है। गर्ग ने आगे कहा कि सरकार की लॉकडाउन लगाने की रणनीति सही नहीं थी और लॉकडाउन से अर्थव्यवस्था पूरी तरह ठप पड़ गई। बतौर पीटीआई कंगना रनौत के मुंबई जाने से पहले केंद्र ने उन्हें वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा देने की अनुमति दी है। कंगना ने खबर से जुड़े एक ट्वीट पर लिखा, ये प्रमाण है कि अब किसी देशभक्त आवाज की कोई फांसीवादी नहीं कुचल सकेगा। मैं अमित शाह जी की आभारी हूँ, उन्होंने भारत की बेटी के वचनों, स्वाभिमान, आत्मसम्मान की लाज रखी। सुशांत सिंह राजपूत मौत केस से जुड़े ड्रग्स मामले में रविवार को उनकी गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती से छह घंटे की पूछताछ के बाद सोमवार सुबह फिर से वह मुंबई में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के दफ्तर पहुंची। एनसीबी अधिकारी के मुताबिक रविवार को रिया के लेट आने के चलते पूछताछ अधूरी रह गई थी, रह गई थी, इसलिए उन्हें दोबारा बुलाया गया है। गुजरात बीजेपी ने रविवार को शिवसेना सांसद Sanjay Raut पर अहमदाबाद को मिनी पाकिस्तान कहकर गुजरात को बदनाम करने का आरोप लगाते हुए गुजरात के लोगों से माफी मांगने की मांग की। दरअसल राउत ने अभिनेत्री कंगना रनौत द्वारा मुंबई को मिनी पाकिस्तान कहने पर कहा था, क्या उनमें यही बात अहमदाबाद के लिए कहने की हिम्मत है? खबर के मुताबिक 27 अक्टूबर 2013 में पटना के गांधी मैदान समेत अन्य इलाके में हुई सीरियल बम ब्लास्ट की वर्चुअल सुनवाई सोमवार को शुरू होगी। गौरतलब है, एनआईए की कोर्ट ने बेऊर जेल अधीक्षक को सुनवाई के लिए प्रत्येक तारीख पर ब्लास्ट के आरोपियों को वर्चुअल मोड में के माध्यम से कोर्ट में पेश करने का निर्देश दिया है। पूर्णिया में रालोसपा द्वारा 25 सूत्री मांग पत्र के साथ शिक्षा में सुधार बटन दबाने का पहला आधार कार्यक्रम सात से तेरह सितंबर तक जिले भर में चलाया जाएगा। पहला कार्यक्रम जिला स्कूल मैदान से आर एन साव चौक तक किया जाएगा। वहीं मौके पर पार्टी के जिला प्रधान महासचिव अमरेंद्र कुशवाहा ने कहा कि सत्ता पक्ष के लोग लॉकडाउन का उल्लंघन कर शिलान्यास कर रहे हैं। वोडाफोन आइडिया लिमिटेड ने अपनी नई सिंगल ब्रांड पहचान वी आई की घोषणा कर दी है और कहा कि यह दुनिया के सबसे बड़े टेलीकॉम इंटीग्रेशन का नतीजा है। दो साल पहले विलय करने वाली वोडाफोन आइडिया वायरलेस सब्सक्राइबर के मामले में भारत में तीसरे नंबर पर है। कुछ दिन पहले कंपनी के बोर्ड ने पच्चीस हजार करोड़ रुपए तक जुटाने की मंजूरी दी थी। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 28 अगस्त को समाप्त सप्ताह में डॉलर तीन दशमलव आठ आठ तीन अरब बढ़कर डॉलर पाँच सौ इकतालीस दशमलव चार तीन एक अरब के सर्वकालिक उच्चतम स्तर पर पहुंच गया। इस दौरान डॉलर और पाउंड में रखे जाने वाले फॉरेन करेंसी असेट्स डॉलर तीन दशमलव नौ तीन पाँच अरब बढ़कर डॉलर चार सौ अंठानवे दशमलव शून्य नौ चार अरब हो गए। वहीं आरबीआई डेटा के मुताबिक स्वर्ण आरक्षित भंडार डॉलर छह दशमलव चार करोड़ घटकर डॉलर सैंतीस दशमलव दो अरब रह गया। ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के बीच दूसरे टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलियाई पारी के सातवें ओवर के दौरान इंग्लैंड के ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज एरन फिंच के बल्ले के बीचे बीच गेंद लगने के बावजूद एलबीडब्ल्यू का रिव्यू लिया। अल्ट्रा एज में भी यह स्पष्ट हो गया कि गेंद के और पैड के बीच कोई संपर्क नहीं था। घटना पर क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने ट्वीट किया, अगर 2020 एक एलबीडब्ल्यू रिव्यू होता। ओसामा बिन लादेन की भतीजी नूर बिन लादेन का दावा है कि अगर नवंबर के चुनाव में जो बिडेन अमेरिकी राष्ट्रपति चुने गए तो 9/11 से प्रेरित एक और हमला हो सकता है। उन्होंने कहा, ओबामा या बिडेन सरकार के दौरान आईएसआईएस फला फूला। ट्रंप ने दिखाया है कि वह आतंकवादियों को जड़ से खत्म करके विदेशी खतरों से अमेरिका और हमारी रक्षा करते हैं। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा कि आंतरिक और विदेशी मामले में देश हित को ध्यान में रखते हुए पाकिस्तान में सरकार और सेना की आपसी सहमति से सारे फैसले होते हैं। इमरान ने कहा, कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि सेना और मेरे संबंध खराब हो जाए, लेकिन आज तक सेना से मतभेद नहीं हुआ और न ही इसकी कोई संभावना है। आखिर में आज का इतिहास। आज ही के दिन 1940 में जर्मनी ने लंदन पर बड़ा हमला बोल दिया था, जिसके कारण 40 लाख लोग मारे गए थे और 10 लाख घर प्रभावित हुए थे। आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।